दोस्तों, अगर आप numerology सीखना चाहते हैं,
अगर आप Palmistry सीखना चाहते हैं,
यदि आप कुंडली सीखना चाहते हैं, यदि आप वास्तु सीखना चाहते हैं,
दोस्तों इसके हर एक सेक्शन में 60-60 वीडियो मिले। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करते हैं कि कहा जाता है कि आपका सिर अगर उत्तर की दिशा में है तो इससे पाप लगता है, क्या यह सही है या गलत है? दोस्तों, अगर आपका सिर उत्तर की दिशा में है तो पैर दक्षिण की दिशा में होगा, अगर आपका पैर दक्षिण की दिशा में है तो सिर उत्तर की दिशा में होगा। इससे ना कोई पाप होता है ना पुण्य होता है। होता क्या है, हमारी चुंबकीय तरंगे जो है वो दक्षिण से उत्तर की दिशा में प्रवाहित होती है। अगर आप इस दिशा में पैर रखते हैं या सर रखते हैं तो इससे आपके पेट का पाचन तंत्र में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। अब किन आदमियों को ये चीज नहीं करना चाहिए, तो इसके लिए है कि जिस भी व्यक्ति के कुंडली में छठे घर में, क्योंकि छठा घर जो होता है वो रोग शत्रु का घर होता है, तो अगर छठे घर में पाप ग्रह कोई बैठे हुए हैं तो अब कोई पाप ग्रह बैठे हुए या कोई पाप ग्रह का उस पे दृष्टि है तो ऐसे जातक को नहीं रखना चाहिए दक्षिण के दिशा में सिर या उत्तर के दिशा में सिर। इससे आपके शरीर में बुरा प्रभाव पड़ेगा और इससे क्या होगा कि आपके शरीर कमजोर होते जाएंगे और आप बीमार होते चले जाएंगे। तो अगर किसी भी जातक के छठे घर में कुछ प्रॉब्लम है तो ऐसा हो सकता है। लेकिन अगर आप घर के अंदर सो रहे हैं, अगर आपकी कोई ऐसी व्यवस्था नहीं है कि आप उसे किसी और दिशा में अपना सर रख सके, तो आप दक्षिण दिशा में भी सर रख सकते हैं घर के अंदर में। और हम बात करते हैं कि अगर उत्तम है तो आप पूर्व की दिशा में या आप पश्चिम की दिशा में भी आप सर रख सकते हैं, अति उत्तम है। अब हम बात करते हैं Vastu Shastra में अगर ऐसा है और दक्षिण की दिशा में या उत्तर की दिशा में सर रखने का के अलावा कोई भी उनके पास में दूसरा उपाय नहीं है। तो ऐसे जातक को उपाय कौन सा करना चाहिए? तो ऐसे जातक को अपने मुंह से अपशब्द भाषा का प्रयोग जल्दी नहीं करना चाहिए, चाहे वो अपने दोस्तों के साथ करें, चाहे अपने बच्चों के साथ करें, और घर में तो वाइफ के साथ करें ही नहीं। इससे लक्ष्मी जो है वो रुष्ट होती है। आपकी शारीरिक प्रॉब्लम कितना भी सही हो, अगर घर में स्त्री का इज्जत नहीं होता है तो महालक्ष्मी आपके घर में कभी भी स्थिर नहीं रह सकती है। दूसरा उपाय है कि आप मांस मछली का ज़्यादा प्रयोग नहीं करें, खास करके मंगलवार और शुक्रवार को, और मीठी वाणी का प्रयोग करें। बस इससे ज़्यादा कोई उपाय नहीं करना है। दोस्तों, हम मिलते हैं आपसे एक नए वीडियो में। अगर आपके पास में कोई भी समस्या है तो आप नीचे कमेंट में लिख सकते हैं। धन्यवाद।